बयानबाजी चल रही है उससे लोग BJP वाले कह रहे हैं कि टूट होने वाली है।
ऐसा कुछ नहीं है, ये लोग अपना ख्याली पुलाव बनाते रहते हैं। और वे विपक्ष का काम क्या है? विपक्ष का काम है कि इस तरह का बात बोले, लोग कहते ही रहते हैं। हम भी कह रहे हैं कि केंद्र की सरकार भी गिरने वाली है। अच्छा, 40 के 40 लोकसभा की दावा करने वाली BJP 24 में सफाया होने जा रहा है। देखिए, यह जो देश की जो आज़ादी हुई है, ये तमाम लोगों के पुरखों की कुर्बानी का then है। और उस आज़ादी में गिरिराज सिंह कहीं नहीं थे। अब धर्म एक अलग मामला है, आस्था एक अलग मामला है।
नहीं, इस तरीके का जो बयानबाजी करते हैं,
इस तरह के बयानबाजी वही करते हैं जो समाज हित में काम नहीं करते।
नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं live cities. मेरा नाम अभिषेक है। बिहार सरकार के मंत्री हमारे साथ बातचीत करने के लिए Israel Mansoori जी। अच्छा, महागठबंधन में सब कुछ ठीक है ना?
एकदम ऑल is well, एकदम कोई दिक्कत नहीं, एकदम हंड्रेड परसेंट कोई दिक्कत नहीं है।
ऑल is well है ना? नहीं, जो बयानबाजी चल रही है उससे लोग BJP वाले कह रहे हैं कि टूट होने वाली है।
ऐसा कुछ नहीं है, ये लोग अपना ख्याली पुलाव बनाते रहते हैं। और वे विपक्ष का काम क्या है? विपक्ष का काम है कि इस तरह का बात बोले कि संशय पैदा रहे, सरकार अपनी काम नहीं कर पाए। लेकिन सरकार में कहीं कोई गतिरोध नहीं है। सरकार युवाओं के रोजगार के लिए, बेहतर शिक्षा और स्वास्थ्य के लिए सरकार कटिबद्ध है और लगातार काम कर रही है। हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी अभी लगातार समाधान यात्रा के माध्यम से सभी जगह का फीडबैक ले रहे हैं। जितने भी सरकारी योजनाएं चल रही है उन तमाम योजनाओं को अपने खुद जा कर के देख रहे हैं। बिहार के हित में बहुत अच्छा काम महागठबंधन की सरकार कर रही है।
कई नेता कह रहे हैं कि बिहार में कुछ महीनों में चुनाव होने वाला है, आप लोग की सरकार नहीं चलने वाली है।
अच्छा, तो ये तो चलता ही रहता है, लोग कहते ही रहते हैं। हम भी कह रहे हैं कि केंद्र की सरकार भी गिरने वाली है, तो कह देने मात्र से थोड़ी होता है। आप देखिए ना कितनी मजबूत महागठबंधन है, यहाँ कोई इशू नहीं है, बहुमत से भी ज़्यादा हम लोगों की संख्या है और नीतीश जी और तेजस्वी जी के नेतृत्व में बिहार आगे बढ़ भी रहा है।
अच्छा, अमित शाह जी भी आ रहे हैं और दावा किया जा रहा है कि 40 की 40 लोकसभा जीतेंगे। जेपी नड्डा भी आए थे।
अच्छा, तो उनकी पार्टी है, राष्ट्रीय पार्टी है, सरकार में है, लोकसभा की चुनाव होने वाली है, तो और यहाँ यहाँ भी चुनाव लड़ना है, तो कोई भी पार्टी के नेता कहीं भी आ जा सकते हैं। हमारे पार्टी के भी नेता भी नागालैंड गए हैं चुनाव लड़वाने, तो सब लोग आते ही जाते रहते हैं। तो कोई तो कोई बड़ी बात नहीं है।
नहीं, 40 की 40 लोकसभा का दावा कर रही है BJP.
अच्छा, 40 के 40 लोकसभा की दावा करने वाले BJP 24 में सफाया होने जा रहा है। ये आपको जानकारी है। पूरे देश के लोग युवाओं बेरोजगार जो है सो कि ठगे हुए महसूस किए हैं और जिस तरीके से बेरोजगारी बढ़ी है और जिस तरीके से सरकार के द्वारा जो बनाए गए जो भी संस्थान थे वो संस्थान को बेचे गए हैं इनके द्वारा, इससे साफ देश की जनता अब समझ चुकी है, इनके झांसे में नहीं आने वाली है और 2024 में इनकी विदाई तय है।
अच्छा, केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह साफ साफ कह रहे हैं कि आपके समाज के लोग अगर आज़ादी के बंटवारे के समय चले गए थे रहते तो आज धमकी नहीं देते।
अब तो पहले उनको जो उनके देश के आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जो बात बोले हैं, पहले उस पर उनको अमल करना चाहिए। उन्हीं के कैबिनेट के वो सदस्य है, तो गिरिराज सिंह अगर उनके बात का अगर अमल नहीं करते हैं, इसका मतलब है कि उनसे नाइत्तेफाक रखते हैं।
आप पसमंदा मुसलमान से आते हैं और पसमंदा मुसलमान को BJP टारगेट, BJP अपना वोट बैंक के लिए कर रही है और आप एकमात्र विधायक हैं और बिहार सरकार में मंत्री हैं, तो बिहार के सबसे बड़े नेता हैं पसमंदा समाज के। तो ऐसे में क्या लगता है जिस तरीके से गिरिराज सिंह ने यह बयान दिया कि आज़ादी के समय अगर पूर्वज आप लोगों को भेज देते तो आज धमकी नहीं देते आप लोग?
देखिए, यह जो देश की जो आज़ादी हुई है, ये तमाम लोगों के पुरखों की कुर्बानी का दिन है और उस आज़ादी में गिरिराज सिंह कहीं नहीं थे। आ ये जिसके पद चिन्हों पर चल रहे थे, गोवलकर और सावरकर के पद चिन्हों पर, ये लोग अंग्रेज के साथ इन लोगों का क्या था, ये पूरा देश जानती है। तो इसलिए इनके कहने से नहीं होगा। यह देश सभी धर्मों के देश है, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, सारे लोग मिल करके इस वतन को जो है सो कि अपना खून और पसीना से सिंचने का काम किया है और कहीं कोई विवाद नहीं है। तमाम लोग एकजुट है। किसी के आज कोई आए हैं और अपनी बात बोल रहे हैं, वो बात बोल करके कुछ नहीं है, क्योंकि इन्होंने विकास नहीं किया है। एक टारगेट है ध्रुवीकरण के लिए, नफरत की राजनीति करके सत्ता में कैसे हासिल हो, इसलिए ये सब अनर्गल प्रलाप करते रहते हैं।
नफरत की राजनीति करते
बस यही इनका उद्देश्य है, दूसरा कोई उद्देश्य नहीं है।
इस तरीके से बयान देते हैं, वो कहते हैं हिंदुओं ने चूड़ियाँ नहीं पहनी हैं, कई कहते रहते हैं, क्या लगता है इसे ऐसे बयान?
अच्छा, हम बैठे हुए हम लोग तो अपने जीवन में, हम लोग तो जीवन में कभी एहसास भी नहीं हुआ और तमाम धर्म और समाज के साथ हम लोग उठा बैठने का काम किए हैं। कभी मुझे ऐसा नहीं लगा है कोई भी बहुसंख्यक समाज के साथ बैठे हो, चाहे किसी धर्म के साथ बैठे हो, मुझे तो कभी महसूस नहीं हुआ है कि ये हिंदू है और मैं मुस्लिम हूँ। अब धर्म एक अलग मामला है, आस्था एक अलग मामला है।
नहीं, इस तरीके का जो बयानबाजी करते हैं,
इस तरह के बयानबाजी वही करते हैं जो समाज हित में काम नहीं करते हैं, जो देश हित में काम नहीं करते हैं, जो विकास की काम नहीं करते हैं, वो लोग इस तरह का प्रलाप करके, अनर्गल प्रलाप करके वह सत्ता पर बने रहना चाहते हैं।
महागठबंधन में ठीक है ना सर?
एकदम ऑल इज वेल.
तो आपने सुना कि बिहार सरकार के मंत्री ने क्या कुछ कहा, साफ साफ कहा महागठबंधन में ऑल इज वेल है और 2024 में BJP का सफाया हो जाएगा। वहीं गिरिराज सिंह के बयानों को लेकर साफ साफ कहा वो नफरत फैलाने की राजनीति करते हैं और हम लोग एकता की राजनीति करते हैं। नफरत फैलाने वालों को नफरत फैलाने दीजिए, लेकिन एकता भारी पड़ेगी। तो बने रहिए Live Cities के साथ।